Hello everyone, welcome to my channel Priya Love To Dance and I am Priya और आज का वीडियो में लेकर आई हूँ especially beginners के लिए, non-dancers के लिए basic 3 simple steps सिखाऊंगी मैं जिसको करके कोई भी easily simply dance कर सकता है शादियो में, बरात में आप आसानी से और मस्ती से डांस कर सकते हैं ओके, तो let's start सबसे पहले आता है step 1 उस पे हमें क्या करना है, सबसे पहले हम footwork देखेंगे, pad चलाना क्या करना है, right leg आगे ले गए and then right leg पीछे बस, ठीक है, simple इतना right leg आगे, जबी हम right leg आगे ले जाएंगे तो weight हमको right leg पे रखना है और हमारी कमर भी आगे जाएगे, ठीक है पिर जब हम इसको पीछे लाएंगे तो बीच में weight हमारे left leg पे रहेगा पिर जब पीछे लाएंगे तो पीछे भी right leg पर weight और कमर जाएगी leg के साथ बाहर ठीक है, so one and two one and two अच्छा एक बार में बोलूँगी कि वीडियो को बैट कर मत देखिए आप ही साथ में खड़े हुगे, यह साथ में कीजिए practice कीजिए, तो आपको easily जल्दी आएगा क्योंकि dance देखने से नहीं आता करने से आता है, practice करने से आता है तो कीजिए मेरे साथ one two one two, okay, बहुत ही simple step है और इस footwork के साथ हम काफी hand movements कर सकते है काफी step कर सकते हैं, okay same step, left leg के साथ करेंगे left leg आगे पीछे, उसके साथ में कमर जाएगी one two one and two ठीक है, अभी देखते हैं hand movements okay, तो एक तो हमारा यही हो गया, कमर पे हाथ रखके one two three four, okay and यह कर सकते हैं, left hand sir पर और right hand कमर पर one two three four same with left leg one two three four okay then next step हम कर सकते हैं one two three four ऐसी ही हाथ उपर रखकर one two three four तो देखा, तो इस तरीके से हम same footwork के साथ, simple leg movement के साथ, हम डिफरेंट डिफरेंट कई सारे hand movements कर सकते हैं, और अपनी कॉरियोग्राफिय में, अपने किसी भी सौम उपर, इन steps को लेकर, हम डान्स कर सकते हैं, okay so simple steps हैं, so one two three four five six seven eight एक हम कर सकते हैं, center से हाथ ले जाकर, जभी right leg आगे जाएगा, तो उपर hands open किये, फिर center में लाएग, फिर right leg तीछे जाएगा, तो नीचे hands open किये, ठीक है, so one and two, one and two, okay, center से लेकर जाने हमें, one and two, with same leg movement, उसी leg movement के साथ, okay, तो इस तरीकी से, एक leg movement के साथ, हम कई different hand movements कर सकते हैं, okay अभी आता है step two, okay, तो step two में हमें क्या करना है, वही रहेगा, जो हम आगी पीछे कर रहे थे, बस उसे फोड़ा सा, side में कर लेंगे, ठीक है, तो जैसे right leg हमें left leg के थोड़ा सा आगे रखा है, one and फिर पीछे, diagonally पीछे, one and two, one and two, okay, one and two, अभी hand movement देखते हैं, तो left hand open किया, right hand, leg के साथ जाएगा हमारा, जो भी right leg आगे है, तो हाथ आगे, पीछे है, तो उठा के यह पीछे, okay, So, one, two, one, two, one, two, ठीक है, वही हम left leg के साथ भी कर सकते हैं, one, two, one, two, one, two, okay, simple है, One, two, इसी को fast कर सकते हैं, one, two, three, four, five, six, seven, eight. अभी आता है step three, तो step three पर मैं सिखाऊंगे आपको पैरों की dipping, okay, Dipping बहुत ही common है, simple है, और generally कई सारे songs पर हम dipping के साथ में, different different hand moments पर, किसी भी song पर हम dance कर सकते हैं, okay, तो dipping में पहले आपको बताती हूँ, side में होकर जैसे आपको समझ आए, एक leg हमारा आगी रहता है, जैसे कि अगर left leg आगे है, ठीक है, तो पहले हमें left leg को उठाक कर रहना है, उस पर wait लिया, right थलका सा उठ जाएगा, फिर right को पीछे रखकर left उठेगा ही, ठीक है, जो आगी पैर है, उसका knee उपर आएगा, इस तरीके से, तो ये 1 and 2, 1, 2, ठीक है, इस तरीके से होती है, dipping, इसे हम dipping बोलते हैं, ओके इसी को fast कर लेते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ठीक है, ऐसे ही, अभी जैसे ही हमारा left leg आगे है, right leg आगे रखकर भी कर सकते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ठीक है, ये वहती है, dipping, तो dipping करके पैरों की कई सारे hand movements किये जा सकते हैं, और किसी भी song पर dance कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा, सुन्दर और easy, तो एक कर सकते हम, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, या फिर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, या फिर हम कर सकते हैं, 1, 2, 3, 4, ओके, right hand नीचे से ले जाकर shoulder पर, left hand नीचे से ले जाकर shoulder पर, या फिर, दौनों hands shoulder पर, okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, या फिर, hand side में कर सकते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, या फिर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, टारै अर्णिष्ण बढ़ टारै ओके से ले खर बेता हैं, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 10, 9, 10, 10, 11, 5, 7, 11, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 14, 14, 14, 15, 15, 16, 16. तो देखा इस तरीके से सिफ एक ही footwork के साथ हम कई सारे hand movements कई सारे dance steps कर सकते हैं और किसी भी song में इसको include कर सकते हैं तो I hope आप सभी ने मेरे साथ साथ सीखा होगा practice की होगी खड़े होकर तो आपको आगए होंगे तो जरूर मुझे comment में लिख कर बताईए कि आपको इस step आएके नहीं कैसे लगे और अगर आप और भी कुछ इस तरीके के step सीखना चाहते हैं तो वो भी मुझे जरूर बताईए तो मैं जरूर इस तरीके के और वीडियो आपके लिए लिख करा हूँ ही and thank you so much for watching my videos have a good day bye bye